Welcome to ProPots आज का वीडियो है वो एक Tech-related topic के बारे में है पर ये आपके लिए बहुत जादे useful होगा even if you are not a tech savvy NFC ये एक ऐसा technology है जो काफी सालों से कहीं phones में आते जा रहा है पैसे फाइएंट phones में आता था अब majority phones में आता है और बहुत सारे devices में भी ये होता है चली देखते हैं ये कहाँ पर use होता है और हम इसे कैसे useful बना सकते है NFC ये टेक्नालोजी जो है वो payment के लिए भी use होती है कहीं जब आपे contactless credit cards या फिर phones में जो Apple पे, Samsung पे या Google पे जो use होता है उसमें भी आप credit card के information save कर सकते हैं और contactless POS device के उपर touch कर दे ही उसे payment होता है बहुत सारे media devices में भी NFC यूज होता है आपने शायद नहीं देखा होगा तो अब देख लेगा अगर आपके Bluetooth speaker या फिर Bluetooth headphones के उपर NFC का एक logo है तो उसमें अगर आप अपने phone से approach करेंगे NFC से तो उसमें directly pairing होती है आपको manually जाके Bluetooth की settings में उसके लिए pair नहीं करना पड़ता चलिए आज इसके कुछ इस्तिमाल देख लेते हैं first of all हम देखते हैं कैसे आप एक phone में से दुसरे phone में कुछ contact information share कर सते हैं for example if I have a contact on this phone I want to share it with this phone all I have to do is open that contact approach it to the next phone from the back to back यहां पर आपको एक बीम करने के लिए option देगा आपको यहां पर touch करना है और यहां पर आपका contact आ जाएगा इस तरीके से आप contacts web pages YouTube videos और कुछ और भी supported apps हैं उसमें से data एक phone में से दूसरे phone में share कर सकते हैं just by tapping the back of two phones NFC enabled devices जो हैं वो हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ों में होते हैं we might not be aware of them जैसे कि trains और bus के जो cards होते हैं और metro के भी cards and tokens जो होते हैं उसके अंदर भी NFC की chip होते हैं जिसे वो contact करते ही उसका data read करते हैं उसके अलबा हम हमारे लिए blank tokens या tags भी ले सकते हैं जैसे की kitchen वाले ऐसे sticker form में भी आते हैं and these PVC kind of cards इन cards के अंदर आप contact details दाल सकते हैं और आपका e-business card बना सकते हैं प्रँटा प्रशक झते हैं झाल सकते हैं झाल सकते हैं झाल कर दो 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 तो आप एंफिके ब्लांट टोकन्स भी दे सकते रहां उसके इनर आपका खुद का डेका ब्लाइट अच्टा आप भी राइट कर सते हैं, इसके नरी यूर्ल्स और कांटक्स जैसे बौट सरी चीज़े आप राइट कर सते हैं, for example, in this card, I have a URL which is open, when I approach it with this, it gives me an option to open it in Chrome browser, once I open, the URL which is written in this will get opened to this URL, और जो ये cards होते हैं, Metro अगयरा के, वो रिराइटेबल नहीं होते हैं, उनके उनका पहले से कुछ data होता है, पर हमें अगर इन्हें किसी वह में यूस करना है, तो ऐसे कुछ apps available होते हैं, जिसे आप इन tags के साथ कुछ ना कुछ टास्क असाइन कर सकते हैं, जो इनको अप्रोच करते ही ट्रिगर हो जाते हैं, I hope, आजके इस वीडियो को देखने पाद आपको बता चला है के NFC आप किस तरह से यूस करते हैं, and it won't remain an useless feature in your phone anymore. Thanks for watching this video. Please hit the like button if you feel that it was important for you, and subscribe to our channel for more such awesome videos. Thank you.